नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। और ये वायरल पेपर ही है आपके सामने, जो कि क्वेश्चन बैंक से आपका 100% क्वेश्चन आने वाले हैं। ठीक है, सब लोग कहते हैं कि ये सारे वायरल पेपर हैं, वायरल पेपर हैं, ये वायरल वायरल कुछ भी नहीं है। याद रखना, क्वेश्चन बैंक से सारे क्वेश्चन बताए जाएंगे। और देख सकते हैं आप साल 2020-21, और याद रखें class twelfth, class twelfth subject है हमारा इंग्लिश, इंग्लिश सब्जेक्ट है जनरल इंग्लिश। तो दोस्तों याद रखें आप सभी, जो वायरल पेपर है वही मैं आपके सामने लेकर आया हूं, जो कि आपके क्वेश्चन बैंक में से 100% सारे क्वेश्चन आएंगे। ठीक है, तो आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं कक्षा 12वीं मध्य प्रदेश प्री बोर्ड परीक्षा और बोर्ड परीक्षा का वायरल पेपर। ठीक है, और ये पेपर है मतलब क्वेश्चन बैंक के क्वेश्चन है, 100% क्वेश्चन यही आएंगे, इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि ये वायरल पेपर है। तो आइए दोस्तों देखते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं आप, सेक्शन ए हमारा आ चुका है। सेक्शन ए रीडिंग, इसमें से क्वेश्चन नंबर 1 हमारा आपके सामने प्रस्तुत है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 1 में क्या दिया है, read the passage carefully and answer the question given below it. ये 2016 में पूछा गया था। ठीक है, तो और आपकी प्रश्न बैंक जो है इसमें इंक्लूड कर रखा है ये। तो इस पैसेज को हम पढ़ते हैं और इसके बाद में इसके कुछ क्वेश्चन रहेंगे। और दोस्तों ये पूरा पेपर है, इसमें जितने भी क्वेश्चन मैं बताऊं आपको उनके आप या तो स्क्रीनशॉट ले लेना, ठीक है, या फिर अपनी जो बुक है आपके पास में अगर बुक है तो उसमें टिक मार्क कर लेना, लेकिन ज़्यादातर अच्छा ही क्या रहेगा, आप स्क्रीनशॉट ले लेना दोस्तों। जैसे ये फर्स्ट है ना रीडिंग, इसमें से read the passage carefully and answer the question given below, तो इसका आप एक स्क्रीनशॉट ले लें और इसके बाद में देख सकते हैं ये इतनी बड़ी है तो दो स्क्रीनशॉट हो जाएंगे और ये इसके क्वेश्चन रहेंगे। फिर जितने भी आपके सामने क्वेश्चन आए ना, इन क्वेश्चनों को तो आप लिख ही लेना, ठीक है, क्योंकि एक भी क्वेश्चन ऐसा नहीं है दोस्तों जो आपकी परीक्षा में नहीं छपेगा, 100% आने वाला है। और ये जो प्रश्न बैंक है जारी की है माध्यमिक शिक्षा मंडल भोपाल के द्वारा और आपकी परीक्षा की तैयारी करवाने के लिए जारी की है। तो ये पैसेज है, जरा सी मैं इसको पढ़कर आपको बता देता हूँ, ठीक है। इसके बाद में मैं डायरेक्टली क्या बताऊंगा, क्वेश्चन बताऊंगा आपको। The Jataka stories recount the many previous birth of the Buddha in human and animal lives. In all there are 547 stories originally told by the Buddha to his disciples.
They were written down in Pali language around four hundred B C and absorbed into the Buddhist canon long ago after his death. तो ये आपकी पैसेज है, आप देख सकते हैं इस पैसेज को। आपने एक स्क्रीनशॉट भी ले लिया होगा, मैं बता दूं यहाँ से यहाँ तक का एक स्क्रीनशॉट ले लेना, यहाँ से लेकर के यहाँ तक आपका एक स्क्रीनशॉट हो जाएगा। और इसके बाद में ये वाला जो लिखा हुआ है ये इतना, ये आपका सेकंड स्क्रीनशॉट हो जाएगा। तो ये देख सकते हैं आप यहाँ से लेकर के तो यहाँ तक, ठीक है। और ज़्यादा अगर जैसे मान लीजिए सारी मैं पढ़ के भी बता दूंगा आपको तो समय व्यतीत होगा। आप तो क्वेश्चन देख लो डायरेक्टली और क्वेश्चन के आंसर लिखना फिर इनके इसी में से ढूंढ कर, ठीक है दोस्तों, क्योंकि ये पूरा पेपर है आपका तो आंसर इसमें नहीं रहेंगे, क्वेश्चन पेपर है तो क्वेश्चन ही है दोस्तों सारे। और जो भी आपको आंसर बता रहे हैं उनको मेरी तरफ से शुभकामनाएं, लेकिन मैं आपको पूरा क्वेश्चन पेपर बताऊंगा क्योंकि ये क्वेश्चन बैंक है और आंसर हो सकता है कि मैं बाद में बताऊं, लेकिन सबसे पहले आप क्वेश्चन देखेंगे। हाँ, Jataka stories, Jataka stories are related to the previous incarnations, ये एक नंबर का रहेगा। लॉर्ड कृष्णा, महावीर या फिर दत्तात्रेय, गौतम बुद्ध। तो जो भी इसका करेक्ट आंसर है वो आप इसमें लिखेंगे। अगला देखिए, the stories are written in fill in the blanks language, Sanskrit, Pali और प्राकृत या फिर अवधी, ठीक है, मतलब अवधि है ये। अगला देखिए, the wise animal was Khalistan, monkey, otter, hare या फिर जैकॉल। ये आपके क्वेश्चन हैं दोस्तों, आप इनको अच्छे से लिख लेना। मैं आपसे यही उम्मीद करता हूँ कि आप इन्हें अच्छे से लिख कर याद करेंगे, ठीक है। और, और कुछ और भी क्वेश्चन दिए हैं, इनको भी हम देख लेते हैं। देखिए, Saka entered the forest in disguise of a beggar, a monk, a fakir या फिर ए फीजेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the Jataka stories content stories. तो स्टोरीज अभी हमने देखी थी, कितनी स्टोरीज आई थी उसमें, 547 या फिर 457 या 754 या फिर 745। चलो इसको मैं बता ही देता हूँ, इसमें लिखा हुआ है, अभी हमने जस्ट देखा था ना, तो स्टोरी कित इसमें है 547 स्टोरीज, ठीक है। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर मैं बता ही देता हूँ क्योंकि एक तो तुरंत दिख ही गया था, तो 547 है, याद रखना, ठीक है। अगला देखिए, word previous related to present, future या पास्ट। अच्छा, जो प्रीवियस है, ठीक है, ये होता है आ, पिछला। इसका अर्थ क्या होता है दोस्तों, पिछला होता है। तो पिछला का मतलब जो बीत चुका है, ठीक है। तो जो बीत चुका है ना, तो उसमें तो दोस्तों क्या आएगा, पास्ट आएगा। तो हम यहाँ पर क्या लिख सकते हैं, P A S T, past, इस प्रकार से लिख सकते हैं, ठीक है। आ, अगला देखिए, monkey found, monkey found as food to be given to a needy person, bananas, guavas, ripe mangoes या ऑरेंज। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, नेक्स्ट है आपका, आ, इसके बाद में हम अगली पैसेज देखेंगे। The Jataka stories were written in, तो याद रखना दोस्तों ये आएगा फर्स्ट वाला 400 बीसी, ठीक है, 400 बीसी आएगा इसमें, हाँ, अच्छे से देखना। और अब ये क्वेश्चन है, what reward did Shaka gives to her for his self sacrifice. Next question है, what do Jataka stories show you. ये दो दो नंबर का क्वेश्चन है। अब हम देखते हैं question number two. Question number two में भी आपको क्या दिया है, क्वेश्चन नंबर टू में भी अनसीन पैसेज दी है और अनसीन पैसेज के बाद में आप देख सकते हैं ये कुछ क्वेश्चन दिए हैं, ठीक है। और इन्हीं क्वेश्चनों को आपको याद करना है आपकी परीक्षा में, चाहे वो प्री बोर्ड परीक्षा हो या वार्षिक परीक्षा, 100% क्वेश्चन बैंक में से ही आने हैं। और चाहे वो क्वेश्चन बैंक आपको किसी ने भी उपलब्ध करवाई हो, ये कोई मायने नहीं रखता है, लेकिन आप जरूर ध्यान रखना कि क्वेश्चन बैंक में से आएगा, ठीक है। देखिए, read the passage carefully and answer the questions given below. ये पैसेज है, आपको इसको ध्यानपूर्वक पढ़ना है और ध्यानपूर्वक पढ़ के क्या करना है, नीचे दिए गए क्वेश्चनों के आंसर देखना है। तो एक स्क्रीनशॉट ले लो आप, आप अच्छे से, ये ऊपर ऊपर की मैं पढ़ के बता रहा हूँ इतनी देर में, इसके बाद में मैं क्वेश्चन बताऊंगा आपको। Because our eyes are so valuable to us both of work and, uh, for play, it is important that we should take very great care of them. By using our eyes foolishly, it is possible to damage them so severely that they never fully recover. For this reason, it is wise to observe a few simple rules, especially when reading, writing and doing other close work such as making models. हाँ, ये आपकी पैसेज है दोस्तों, पैसेज नंबर टू। इसका आप स्क्रीनशॉट लें अच्छे से, ये यहाँ तक है। अब एक स्क्रीनशॉट आप इसका और इसका ले लें, मतलब कि एक ही लोगे इसमें आ जाएगा आपका। इसके बाद में मैं आपको क्वेश्चन बता रहा हूँ दोस्तों, चलिए क्वेश्चन देखते हैं। ये आपके क्वेश्चन आ चुके हैं आपके सामने, देख सकते हैं क्वेश्चंस। क्वेश्चंस देखिए, eyes are valuable to us, जो आंखें हैं वो हमारे लिए वैल्यूएबल है। For work, for play, for work and play या फिर नॉन ऑफ दीज. तो इसका आएगा दोस्तों फॉर वर्क एंड प्ले, काम करने के लिए भी है और खेलने के लिए भी है, ठीक है। तो याद रखना, by using our eyes foolishly it is possible to, it is possible to protect them या neglect them, damage them severely या नॉन ऑफ दीज. अगला देखिए, the word observe in the passage means, जो ऑब्जर्व है इसका मतलब क्या होता है पैसेज में, ठीक है, ये आपको बताना है ऑब्जर्व का, ब्रिक, फॉलो, इग्नोर या सी, ठीक है। तो ये आपको ऑब्जर्व का आएगा दोस्तों, याद रखना फॉलो। इसके बाद में अगला देखिए, Whatever work we are doing there should be enough air, sound, noise, light. Next देखिए, very strong light should be avoided since it is tiring for the eyes, comfortable for the eyes, does not effect affect our eyes और अबव। अगला देखिए, अगला है दोस्तों आपका the verb form of simple is. जो सिंपल की वर्ब फॉर्म है वो, वो क्या है? सिंपल है, सिंप्लीफाई है, या सिंप्लिसिटी है, या नॉन ऑफ these है, ये बताएँगे आप अच्छे से। और इसके बाद अगला क्वेश्चन हम डिस्कस करते हैं। हाँ, ये क्वेश्चन है whatever work we are doing there should be enough light, sufficiently strong light, evenly spread light, all of these. Next question है, वाइल रीडिंग और writing the passage should be fill in the blanks from the eyes. तो 12 inches, 20 inches, 2 inches, 22 inches. Next question है, why we should not look directly at a very bright light. Next इसके बाद में आपको है what care should we take while reading और writing, what care should we take while reading and writing. ठीक है, ये 2 मार्क्स के क्वेश्चन हैं। इसके बाद में हम देखते हैं next question, read the passage carefully and answer the question given below. ये पैसेज है आपकी सेकेंड, देख सकते हैं आप। ये destructions of forest has a major impact on the productivity of our croplands. This happens to waste soil erosion increases manifold and the soil literally get washed away. ये आपकी पैसेज है दोस्तों। इस पैसेज के बाद में ये क्वेश्चन है, तो ये तुरंत इसके बाद में ये जस्ट क्वेश्चन ही दे रखे हैं, तो इसका आप ऐसा करो, इस पैसेज का भी एक स्क्रीनशॉट ले लो और यही आएगी, अलग से कहीं से भी नहीं आएगा, मैं आपको पहले ही बता दूँ। अच्छे से आप 100% बिलीव के साथ में इसको याद करेंगे, ठीक है। चलिए आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप इसका एक अच्छे से, और पैसेज के आंसर में मतलब क्वेश्चन और आंसर दोनों इसमें बताने का प्रयास करूँगा। इसके बाद में हम नेक्स्ट देखेंगे। हाँ, देखिए इसमें दो क्वेश्चन दिए हैं दोस्तों। एक तो ये है make notes in points from the above passage, जो अभी हाल ऊपर पैसेज दी है उसमें क्या करना है, उसका आपको एक नोट्स बनाना है, है ना। और using abbreviations where necessary and supply a suitable title also, और क्या करना है, एक टाइटल भी देना है आपको कि ये किससे रिलेटेड है, ठीक है। और इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है write a summary of the above passage in 90 words. आपको क्या करना है, 90 शब्दों में, कितने शब्दों में, 90 शब्दों में आपको क्या करना है, समरी भी लिखना है उस पैसेज की जिसका मैंने बताया था कि इस पैसेज का आप लीजिए। अब नेक्स्ट देखिए, ये सेकंड पैसेज है जिसका आपको टाइटल और समरी बताना है। तो ये सेकंड पैसेज है, क्वेश्चन भी आपको इसके नीचे मैंने बता ही दिए, देख सकते हैं ये, ये देख सकते हैं सेकंड ये है दोस्तों। तो देखो दो पैसेज तो ऐसी हुई जिनमें से आपको उन्हीं में से ढूंढकर क्वेश्चन लिखने थे, ठीक है, और दो ये हैं आपकी, ठीक है, जिनके क्या बनाने, मेक नोट्स बनाने, एक तो नोट्स बनाना है और सूटेबल टाइटल देना है और समरी लिखनी है। आपको भी मालूम है कि समरी के लिए भी आता है, टाइटल के लिए भी आता है अच्छे से। तो ये सेकंड है, life is not a bed of roses but a bed of thorns, it is full of dangerous and difficulties in the race of life, we should not be afraid of the risk which is natural. Success, success in any work in life goes to those persons who welcome risk. Science would not have made such a wonderful achievements if our scientists had not risked uh, their lives and comforts. The more difficult, the more difficult work is, uh, the harder should be our effort perform it. मतलब कि जो लाइफ है वो कैसी है, वो बिल्कुल रिस्की। अगर हम रिस्क नहीं लेंगे तो क्या नहीं होंगे, अगर हम रिस्क नहीं लेंगे ना तो सक्सेस नहीं मिल पाएगी, ठीक है। तो ये इसमें बताया गया है, तो समझ लें इसमें क्या बताना है, मेक नोट्स, एक नोट बनाना है और उसके बाद में आ, सब सूटेबल टाइटल देना है इसका। तो आप इसमें दे सकते हैं बिल्कुल टाइटल क्या दोगे, हाँ लाइफ, ठीक है, आ, इसका life is not a bed of roses, हाँ समझ लें आप इसका जो टाइटल है ना वो इसमें देंगे आप बिल्कुल लाइफ एंड रिस्क, ठीक है। अगला देखिए दोस्तों, write a summary of the above passage in 90 words, मतलब कि आपको 90 शब्दों में क्या लिखना है, 90 शब्दों में समरी लिखना है। अब ये कंप्लीट हो चुका है हमारा सेकंड क्वेश्चन। इसके बाद में सेक्शन बी आ चुका है जिसमें आपको क्या करना है, हाँ एडवर्टाइजमेंट बनाना है और समझ लेना इसमें नोटिस बनाना है, पोस्टर बनाना है। तो कौन कौन से ले, ये जो एडवर्टाइजमेंट आएंगे आपके, कौन से नोटिस आएंगे, सब कुछ इसमें आपको मिल जाएगा। देखिए एडवर्टाइजमेंट, नोटिस एंड पोस्टर। सबसे फर्स्ट देखिए, you are B Reddy of Bhopal, you want to let out a house, write out an advertisement to be published in the classified column of a newspaper. ये 5 नंबर का है आपका, ठीक है, 5 नंबर दिलाकर जाएगा। फर्स्ट हो चुका है, अब दूसरा मैं पढ़ के बता रहा हूँ, तब तक आप स्क्रीनशॉट ले लेना या लिख लेना। You are Ankita Ankit Gupta, you have found a school bag in your school compound, prepare a lost and found. मतलब कि लॉस्ट एंड फाउंड का आता है ना, आपको भी मालूम है लॉस्ट एंड फाउंड, ठीक है। लॉस्ट एंड फाउंड का आपको क्या बनाना है, नोटिस बनाना है। क्या बनाना है, लॉस्ट एंड फाउंड का एक नोटिस बनाना है अच्छी तरह से।
पाँच नंबर दिला देगा ये। अगला देखिए, you are Alok Gupta the secretary of the cultural activities of your school draft and notice giving information about the selection of two participant from your school to take part in their in the inter school debate competition. ठीक है, इसके बाद में हम बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, prepare a poster on say no to drugs. ठीक है, ये बिल्कुल हंड्रेड परसेंट मोस्ट है, से नो टू ड्रग्स। ठीक है, ड्रग्स को ना कहिए, ये इस प्रकार का। तो ये कब कब पूछा गया था? 2016 में भी आ चुका है और 2018 में भी आ चुका है, तो आप समझना 2021 में भी आएगा, क्योंकि दिया ही है उन्होंने तो आएगा क्यों नहीं। अब अगला देखिए, अगला है आपका इस प्रकार से, design a an attractive and instructive poster of Delhi police to educate and warn the people against unclaimed articles like dolls, tiffin box, suitcase and bags, transistors, mobile lying in public places, trains और बसेस। मतलब कि आपको एक अट्रैक्टिव पोस्टर बनाना है जिसमें किसके लिए मना किया गया है कि अगर, अगर आपको डोल्स दिखाई दे, टिफिन दिखाई दे या फिर सूटकेस या बैग, ट्रांजिस्टर, मोबाइल कुछ भी अगर दिखाई दे, ठीक है, जिसके पास में कोई व्यक्ति खड़ा नहीं वैसे ही पड़ा हुआ दिखाई दे, तो किसको सूचित करना है? दिल्ली पुलिस को सूचित करना है। तो ऐसा एक अट्रैक्टिव क्या करना है आपको, पोस्टर बनाना है। चलिए अगला देखते हैं, your father has been transferred to another city, you want to sell certain household goods, design a suitable advertisement to be published in local newspaper. मतलब कि आपको क्या करना है, एक पब्लिक न्यूज़पेपर में पब्लिश्ड होने के लिए एक सूटेबल एडवर्टाइजमेंट बनाना है। और काय के लिए, हाउस होल्ड गुड्स, मतलब कि जो घरेलू चीज़ें हैं ना उनके लिए। ठीक है, तो अगला देखिए, you are Aishwarya Patel, student of class twelfth of government higher secondary school Dhar, you have found a tiffin box in the school playground, prepare a notice for school notice board. ये नोटिस बोर्ड पर आपको बनाना के बताना है मतलब। अ, अगला देखिए, with the help of the clues given design a poster in suitable box entitled don't be cruel to animals. मतलब कि जो, अ, एनिमल्स है उनके साथ में हमें दया रखनी है, उनको बिल्कुल भी क्षति नहीं पहुंचानी है, ऐसा एक बताना है। और देखो क्या क्या दिया है इसके लिए point, love them, feed, feed them, shelter them, save animals, save the earth. Next देखिए, design an attractive poster with catchy slogans on blood donation camp. बिल्कुल ब्लड डोनेशन कैंप, इसका आपको एक बनाना के बताना है। हाँ, अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन आपका ये इस प्रकार है, फॉर्मल लेटर है, फॉर्मल लेटर और एप्लीकेशन सब मैं अभी आपको बता रहा हूँ, पूरा का पूरा पेपर है। हाँ, फॉर्मल लेटर देखिए, with the help of the following words given below produce a write upon N N C camp, मतलब कि एन एस एस कैंप आपको हाँ, बताना है। अब एन एस एस कैंप में क्या क्या पॉइंट दिए हैं वो इंक्लूड कर लेते हैं, फॉर्मल लेटर के तौर पर रहेगा ये। N S S camps in Rampur village, hundred volunteers, planting of trees, cleaning of drains, adult literacy classes, ये आपका एन एस एस कैंप के पॉइंट हो चुके हैं। अब इनके बाद में नंबर बी वाला देखिए, produce a write up on value of games, मतलब कि जो खेलों का महत्व है वो इसमें आपको बताना है, ठीक है, वैल्यू ऑफ गेम्स। तो चलिए देखते हैं पॉइंट क्या क्या इंक्लूड करना है आपको। मैं जूम कर देता हूँ इसको, ठीक है, ये दोनों चीज़ों को मैंने जूम कर दिया है। ये तो ऊपर का तो एनएसएस कैंप वाला हो गया, और ये जो नीचे वाला है ना वैल्यू ऑफ गेम्स वाला है, नेसेसरी फॉर लाइफ, जैसे कि जो गेम्स है वो क्यों ज़रूरी है, रिमूव्स मोनोटोनी और make our body healthy, learning good habits, develop quality and brotherhood, ये वैल्यू ऑफ गेम्स के हैं पॉइंट। अब हम देखते हैं हाँ, अगला एन एक्सीडेंट वाला भी रहेगा, और इसके बाद में ये कुछ लेटर एप्लीकेशन भी रहेंगी, और इसके बाद में कंपोजिशन, ठीक है, और सेक्शन सी जो ग्रामर रहेगी वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, क्योंकि ये बहुत लंबा चौड़ा वीडियो हो जाएगा इसलिए, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं, ये क्वेश्चन नंबर सिक्स मतलब सी देखिए, हाँ, इसमें क्या दिया है आपको, you have witnessed an accident, write a report for newspaper in one hundred word, मतलब कि आपने एक एक्सीडेंट होते हुए देखा है तो आपको एक रिपोर्ट लिखनी है सौ शब्दों में, ठीक है। About the accident using the following details, अब आपको ये डिटेल्स दी गई है, इन डिटेल्स के माध्यम से, ठीक है, आपको क्या करना है, एन एक्सीडेंट वाला एक रिपोर्ट बनाना है। रिपोर्ट राइटिंग है ये दोस्तों, क्या है ये, रिपोर्ट, रिपोर्ट राइटिंग है। तो अच्छे से इसको भी आप हल करेंगे, इस रिपोर्ट राइटिंग को भी देख सकते हैं आप, रिपोर्ट राइटिंग। चलिए अब देखते हैं कौन-कौन से पॉइंट के आधार पर आपको रिपोर्ट राइटिंग बनानी है। Where, when and how did the accident happen, मतलब कि कहाँ पर हुआ है एक्सीडेंट, कब हुआ है और कैसे हुआ है, ये आपको बताना है। और, और उसके बाद में people, vehicles involved, loss of life and property, the scene of accident, details of casualties, death, injured, hospice, जो ये है हॉस्पिटलाइज्ड, इसके आधार पर आपको क्या करना है, एक एन एक्सीडेंट वाला बनाना है, ठीक है। अब नेक्स्ट देखिए दोस्तों, You are Kamal, as a responsible citizen you have organised a campaign to say no to polythene bags in your locality. Write a report using the following inputs. Campaign in our locality, dis-, disastrous effect of polythene, uh, chokes the sewage systems and to make public aware of its harm, to make locality polythene free. Uh, next देखिए, last Monday you went to hospital to see your friend who was admitted there using the following inputs. Pro-, uh, produce a small write up on a, a visit to a hospital. A visit to a hospital वाला भी आपको करना है complete. Registered counter, people in front of doctor's room और surgical ward, nurses attending medical ward, patient lying on their beds. और ये फॉर्मल लेटर अब आ चुके हैं। हाँ, फॉर्मल लेटर में मैं आपको बता रहा हूँ कि क्या-क्या करना है। 6 नंबर का आपका ये रहेगा। Write a letter to M S Deepali stationery mart, new market, Ratlam, asking them to send their rates and terms of supply of stationery items. अगला देखिए, write a letter to the collector of your district about the lack of facilities and, uh, malfunctioning of the government hospital of your area. ठीक है, uh, इसके बाद में नेक्स्ट देखिए, write a letter to the collector of your district about the nuisance of loud speaker, मतलब कि use of ban loud speaker वाला करना है आपको। Your area requesting him to impose a ban on the use of loud speaker, मतलब कि लाउड स्पीकर वाला भी आपको क्या करना है, याद कर लेना है अच्छे से, ध्वनि विस्तारक यंत्रों पर रोक लगाने वाला। Write an application to the principal of your school requesting him to issue a character certificate. Character certificate की भी आपको क्या करना है, एप्लीकेशन अच्छे से याद कर ही लेना है। चलिए अगला बताता हूँ मैं अब। अगला है, you are Mohan student of class 12th higher secondary school Dewas, write an application to the principal requesting him to issue your school leaving certificate या ट्रांसफर सर्टिफिकेट। ठीक है, एस एल सी या फिर टी सी, ये एप्लीकेशन याद कर लेना। ठीक है, आ, और याद इसके बाद में certificate as you have to submit in the office of collector for your selection in revenue department. आपका रेवेन्यू डिपार्टमेंट में सिलेक्शन हुआ है तो आपको बता देना है ये। ठीक है, इसके बाद में नेक्स्ट देखिए, you are Aditi Patel residing at 53 Vikas Nagar Ujjain, write a letter to the post master complaining against the postman of your area. आपके एरिया के पोस्टमैन की कंप्लेन करनी है इसमें। और अब देखिए इनफॉर्मल लेटर, ये भी 6 नंबर के हैं।
ठीक है, सिक्स वाला क्वेश्चन अभी मैं कंप्लीट करवा दूंगा, इसके बाद में जो सेक्शन सी है वो नेक्स्ट वीडियो में आपको बता दिया जाएगा। Write a letter to your brother telling him how you have spent your summer vacation. Next देखिए, you are Bhagat Singh residing 192, ये क्या है, Dwarka colony Bhind. Write a letter to your friend Harish congratulating him on his brilliant success in the higher secondary school certificate examination. ये आपको क्या करना है, ये आपको एक ऐसा लेटर लिखना है जिसमें आपको सक्सेस के लिए बधाई आपने दी है अपने दोस्तों को, ठीक है, जिसने क्या मतलब कि अच्छे मार्क्स प्राप्त किए हैं। नेक्स्ट देखिए, write a letter to your friend advising him to study English, maths, general knowledge and reasoning for competitive exams. English, maths, general knowledge और रीजनिंग, इसके को डेवलप करने के लिए आपके फ्रेंड को क्या करना है, एडवाइस देना है। Write letter to your father requesting him to send you R S one thousand to purchase books, school and hotel fees. Next देखिए, write a letter to your friend inviting him on your elder brothers and sister marriage. Brother और सिस्टर मैरिज का लेटर भी आप याद कर लेना अच्छी तरह से। और ये लास्ट है, इसके बाद में सेक्शन सी रहेगा जो नेक्स्ट वीडियो में रहेगा। Write a letter to your father requesting him to permit you to attend the tour of Mandu, tour to Mandu, ठीक है, मांडू का टूर जाना है आपको, तो अपने पिताजी को लेटर लिखकर बता देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। क्या मैं बता रहा हूँ कि 100% क्वेश्चन बैंक से ही आएगा और जो क्वेश्चन बैंक में है वो का वही छपने ही वाला है, समझ ही लेना आप, ठीक है। Twelfth class MP board pre board exams आपकी ट्वेल्व ऑफ अप्रैल से स्टार्ट है, जो ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ अप्रैल तक चलेगी। इसके बाद में आपकी बोर्ड एग्जाम्स रहेगी, तो ये बोर्ड एग्जाम्स के लिए और प्री बोर्ड दोनों के लिए है, ठीक है। Thank you.